हेलो बच्चों, let's read the question. The question is, a box A is lying on the horizontal floor of the compartment of a train running along horizontal rails from left to right. At time t it deaccelerate, then the resultant contact force R by the floor on the box is given best by. तो resultant contact force हम किस तरह से देंगे वो हमें बताना है। तो देखिए की कॉन्सेप्ट में बहुत सिंपल सी बात, हमें क्या बनाना पड़ेगा, फ्री बॉडी डायग्राम बनाना पड़ेगा। जो भी बॉक्स ट्रेन में रखा हुआ है, ठीक है, उसका हम फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे, उस पर हम सारे फोर्सेस लगाएंगे। अब ये फोर्सेस कौन कौन से होंगे, एक तो हमारा नॉर्मल रिएक्शन होगा जो हम एन होता है, दूसरा उसका क्या होगा, वेट होगा, ठीक है, और क्या होगा, स्यूडो फोर्स होगा हमारे पास, ठीक है, और एक हमारे पास क्या लगेगा, वेट लग गया और फ्रिक्शन फोर्स लगेगा, ठीक है। इतने फोर्सेस हम लगाएंगे, उन फोर्सेस को बैलेंस करेंगे और देखेंगे रिजल्टेंट कॉन्टैक्ट फोर्स कितना आता है। तो देखिए ये कह रखा है कि ये बॉक्स ए जो है वो किसी ट्रेन में रखा हुआ है, उसके सरफेस पर होगा ये, ठीक है, ये ए बॉक्स है। पहले ये जो था टी को मूव कर रहा था लेफ्ट टू राइट, मतलब इस डायरेक्शन में जा रहा था, ठीक है। तो जब इस डायरेक्शन में जा रहा होगा तब तो इसका एक्सेलरेशन इसी डायरेक्शन में होगा, वेलोसिटी भी इसी डायरेक्शन में होगी, ठीक है, और एक्सेलरेशन भी इसी डायरेक्शन में होगा। लेकिन फिर क्या हुआ, at t equals to T time पर, टी टाइम पर क्या हुआ, ये डी एक्सेलरेट होता है। डी एक्सेलरेट का मतलब होता है कि हमारी जो एक्सेलरेशन है ए जो है वो वी के क्या है, अपोजिट है, ठीक है, अपोजिट है बी के। क्यों डी एक्सेलरेट कब होता है, जब हम सपोज ब्रेक लगाते हैं उस टाइम क्या होता है, हमारी वेलोसिटी जो होती है वो टाइम के साथ क्या होती है, डिक्रीज होती है। उस टाइम पर एक्सेलरेशन जो आता है हमारा वो नेगेटिव आता है, तो उसकी जो डायरेक्शन होती है वो वेलोसिटी के अपोजिट होती है। तो जब हमने डी एक्सेलरेट किया तो अब क्या होगा, अब एक्सेलरेशन जो होगा अपोजिट डायरेक्शन में हो जाएगा, ए वी इस डायरेक्शन में रहेगा और एक्सेलरेशन जो होगा अब हमारा इस डायरेक्शन में आ जाएगा। अब हमें पता है एक्सेलरेशन अगर इस डायरेक्शन में है तो स्यूडो फोर्स हमेशा एक्सेलरेशन के अपोजिट डायरेक्शन में लगता है, तो स्यूडो फोर्स लगेगा इस डायरेक्शन में जो हमारा होता है एम इंटू ए के बराबर, ठीक है। ये तो हमारा क्या हो गया, स्यूडो फोर्स हो गया जो एक्सेलरेशन के अपोजिट डायरेक्शन में लगता है, ठीक है। एक उसका वेट लगेगा एम जी नीचे की तरफ, एक जिस कंपार्टमेंट का जो हॉरिजॉन्टल फ्लोर है उसका वो उस पर क्या लगाएगा, नॉर्मल रिएक्शन लगाएगा एन। अब स्यूडो फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है, अगर फ्रिक्शन नहीं होगा तब तो मेरा जो ऑब्जेक्ट है वो इस डायरेक्शन में भाग जाएगा लेफ्ट टू राइट डायरेक्शन में, क्योंकि स्यूडो फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है, तो सिर्फ अगर फोर्स रहेगा तो ये इस डायरेक्शन में क्या हो जाएगा, मूव कर लेगा। तो फिर क्या लगता है, इस स्यूडो फोर्स के अपोजिट डायरेक्शन में लगता है एक फ्रिक्शन फोर्स, जिस डायरेक्शन में मोशन होता है, क्योंकि फ्रिक्शन फोर्स जो होता है वो अपोज करेगा मोशन का, ठीक है, अपोज मोशन, तो ये लगता है स्यूडो फोर्स के अपोजिट डायरेक्शन में, मतलब इस डायरेक्शन में। तो आप देखिए नॉर्मल रिएक्शन और फ्रिक्शन फोर्स दोनों किस, किस पर है, 90 डिग्री एंगल पर है, तो इनका जो रिजल्टेंट निकालेंगे वो forty five ang-, 45 degree angle पर यहाँ इस तरह से आएगा।
अगर रिजल्टेंट निकालेंगे, रिजल्टेंट हमारा क्या होता है, under root of N square plus F square. तो ये हमारा किसके बीच में आएगा, दोनों के बीच में आएगा रिजल्टेंट। तो ह-, हमारा डायग्राम अगर देखें तो सी वाला जो डायग्राम है उसमें रिजल्टेंट जो है, इधर फ्रिक्शन फोर्स है, इधर नॉर्मल रिएक्शन है और दोनों का रिजल्टेंट इस तरफ आ रहा है कॉन्टैक्ट फोर्स का। तो सी ऑप्शन जो होगा हमारा करेक्ट हो जाएगा। I hope you understood well, all the best.